श्री सहित दिन कर वंश भूषण काम बहु छवि सोहहि। नव अम्बुदर बर गात अंबर पीत सुर मन मोहहि। मुकुटांगदादि विचित्र भूषण अंग अंगन प्रति सजे। अम्भोज नयन विशाल उर्भुज धन्य नर निरंखति जे। हाँ धन्य नर निरंखति जे। कथारंभ होत है आओ वीर हनुमान, आसन लीजो प्रेम से सुनहु कथा करुगान। श्री गणेशाय नमः, श्री हनुमते नमः, श्री जानकी वल्लभो विजयते। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। रम सबु प्रसंगु गिरिपतहि सुनावा, मदन दहन सुने अति दुख पावा। बहुरी कहे रति कर बरदाना, सुन हिमवंत बहुत सुख माना। उन्होंने पर्वतराज हिमाचल को सब हाल सुनाया। कामदेव का भस्म होना सुनकर हिमाचल बहुत दुखी हुए। फिर मुनियों ने रति के वरदान की बात कही, उसे सुनकर हिमवान ने बहुत सुख माना। रामा हृदय विचारि शंभु प्रभुताई, सादर मुनि बर लिए बुलाई। और सुदिन सुनख तु सुघर सोचाई, बेगी वेद विधि लगन धराई। शिवजी के प्रभाव को मन में विचार कर हिमाचल ने श्रेष्ठ मुनियों को आदर पूर्वक बुला लिया और उनसे शुभ दिन, शुभ नक्षत्र और शुभ घड़ी सुधवाकर वेद की विधि के अनुसार शीघ्र ही लगन निश्चय कराकर लिखवा लिया। रामा पत्र सप्त ऋषन सोई दीन्ही, गही पद विनय हिमाचल कीन्ही। जाय विधि तिन्ह दीन सुपाती, बाचत प्रीत न हृदय समाती। फिर हिमाचल ने वह लगन पत्रिका सप्त ऋषियों को दे दी और चरण पकड़कर उनकी विनती की। उन्होंने जाकर वह लगन पत्रिका ब्रह्मा जी को दी। उसको पढ़ते समय उनके हृदय में प्रेम समाता न था। रामा लगन बाची अज सब ही सुनाई, हर से मुनि सब सुर समुदाई। सुमन भ्रष्टि नभ बाजन बाजे, मंगल कलश दसों दिश साजे। ब्रह्मा जी ने लगन पढ़कर सबको सुनाया। उसे सुनकर सब मुनि और देवताओं का सारा समाज हर्षित हो गया। आकाश से फूलों की वर्षा होने लगी, बाजे बजने लगे और दसों दिशाओं में मंगल कलश सजा दिए गए। रामा लगे सवारन सकल सुर, वाहन विविध विमान। रामा वाहन विविध विमान, हो ही सगुन मंगल सुखद, करहि अक्षरागान।
सब देवता अपने भांति भांति के वाहन और विमान सजाने लगे, कल्याणप्रद मंगल सगुन होने लगे और अप्सराएं गाने लगी। रामा शिवहि शंभुगन करहि श्रृंगारा, जटा मुकुट अरि मोर संवारा, कुंडल कंकन पहिरे ब्याला, तन विभूति पट के हरि छाला। शिवजी के गण शिवजी का श्रृंगार करने लगे। जटाओं का मुकुट बनाकर उस पर सांपों का मोर सजाया गया। शिवजी ने सांपों के ही कुंडल और कंकन पहने, शरीर पर विभूति रमाई और वस्त्र की जगह बागंबर लपेट लिया। रमा शशि ललाट सुंदर सिर गंगा, नयन तीन उपबीत भुजंगा, गरल कंठ उर नर सिरमाला, अशिव वेश शिव धाम कृपाला। शिव जी के सुंदर मस्तक पर चंद्रमा, सिर पर गंगा जी, तीन नेत्र, सांपों का जनेऊ, गले में विष और छाती पर नर मुंडों की माला थी। इस प्रकार उनका वेश अशुभ होने पर भी वे कल्याण के धाम और कृपालु हैं। रामा कर त्रिशूल अरु डमरु बिराजा, चले बसहि चढ़ी बाजहि बाजा, और देखि शिवई सुर त्रिय मुसुकाही, बर लायक दुल्हन जग नाही। एक हाथ में त्रिशूल और दूसरे में डमरू सुशोभित है। शिवजी बैल पर चढ़कर चले, बाजे बज रहे हैं। शिवजी को देखकर देवंगनाएं मुस्कुरा रही हैं और कहती हैं कि इस वर के योग्य दुल्हन संसार में नहीं मिलेगी। रामा विष्णु बिरंचि आदि सुर भ्राता, चढ़ी चढ़ी बाहन चले बराता, और सुर समाज सब भांति अनुपा, नहीं बरात दूल्ह अनुरूपा। विष्णु और ब्रह्मा आदि देवताओं के समूह अपने अपने वाहनों को सवारियों पर चढ़कर बारात में चले। देवताओं का समाज सब प्रकार से अनुपम परम सुंदर था, पर दूल्हे के योग्य बारात न थी। रामा विष्णु कहा अस बिहसि तब, बोली सकल दिशराज। रामा बोली सकल दिशराज, और बिलग बिलग होई चलहु सब, निज निज सहित समाज। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। तब विष्णु भगवान ने सब दिक्पालों को बुलाकर हंसकर ऐसा कहा कि सब लोग अपने अपने दल समेत अलग अलग होकर चलो। रामा बर अनुहारी बरात न भाई, और हंसी करे हऊ पर पुर जाई। विष्णु बचन सुनी सुर मुस्काने, निज निज सेन सहित बिलगाने। हे भाई, हम लोगों की यह बारात वर के योग्य नहीं है। क्या पराए नगर में जाकर हंसी कराओगे? विष्णु भगवान की बात सुनकर देवता मुस्कुराए और वे अपनी अपनी सेना समेत अलग अलग हो गए। रामा मन ही मन महेश मुसुकाही और हरि के बिंग्य बचन नहीं जाही। और अति प्रिय बचन सुनत प्रिय के रे, भृंगी प्रेरि सकल गण टेरे। महादेव जी यह देखकर मन ही मन मुस्कुराते हैं कि विष्णु भगवान के व्यंग्य वचन नहीं छूटते। अपने प्यारे विष्णु भगवान के इन अति प्रिय वचनों को सुनकर शिवजी ने भी भृंगी को भेजकर अपने सब गणों को बुलवा लिया। राम शिव अनुशासन सुन सब आए, जय शिव शंकर जय भोला। प्रभु पद जलज शीस तिन्ह नाय, जय शिव शंकर जय भोला। नाना बाहन नाना बेसा, जय शिव शंकर जय भोला। बिहसे शिव समाज निज देखा, जय शिव शंकर जय भोला। शिव जी की आज्ञा सुनते ही सब चले आए और उन्होंने स्वामी के चरण कमलों में सिर नवाया। तरह तरह की सवारियों और तरह तरह के वेश वाले अपने समाज को देखकर शिवजी हंसे। राम को मुखहीन विपुल मुख काहू, जय शिव शंकर जय भोला। बिनु पद कर को बहु पद बाहु, जय शिव शंकर जय भोला। विपुल नयन को नयन बिहीना, जय शिव शंकर जय भोला। रिष्ट पुष्ट को अति तन खीना, जय शिव शंकर जय भोला। कोई बिना मुख का है, किसी के बहुत से मुख हैं। कोई बिना हाथ पैर का है तो किसी के कई हाथ पैर हैं। किसी के बहुत आंखें हैं तो किसी के एक भी आंख नहीं है। कोई बहुत मोटा ताजा है तो कोई बहुत ही दुबला पतला है। तन खीन को अति पीन, पावन को अपावन गति धरे। भूषण कराल कपाल कर सब सद्य सोनित तन भरे। खर स्वान सुअर श्रकाल मुख गण बेस अगणित को गने। बहु जिनस प्रेत पिशाच जोगी जमात बरनत नहीं बने। कोई बहुत दुबला, कोई बहुत मोटा, कोई पवित्र और कोई अपवित्र वेश धारण किए हुए है। भयंकर गहने पहने, हाथ में कपाल लिए है और सब के सब शरीर में ताजा खून लपेटे हुए हैं। गधे, कुत्ते, सुअर और सियार के से उनके मुख हैं। गणों के अनगिनत वेशों को कौन गिने। बहुत प्रकार के प्रेत, पिशाच और योगिनियों की जमाते हैं, उनका वर्णन करते नहीं बनता। रमन नाचई गावई गीत परम तरंग भूत सब, देखत अति विपरीत बोलहि बचन विचित्र विधि। दीन दयाल बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। भूत प्रेत नाचते और गाते हैं, वे सब बड़े मौजी हैं, देखने में बहुत ही बेढंगे जान पड़ते हैं और बड़े ही विचित्र ढंग से बोलते हैं। रम जस दूलहु तसि बनी बराता, कौतुक विविध हो हिमग जाता। इहाँ हिमाचल रहे हु बिताना, अति विचित्र नहीं जाई बखाना। जैसा दूल्हा है अब वैसी ही बारात बन गई है। मार्ग में चलते हुए भांति भांति के कौतुक तमाशे होते जाते हैं। इधर हिमाचल ने ऐसा विचित्र मंडप बनाया कि जिसका वर्णन नहीं हो सकता। राम शैल सकल जह लग जग माही, लघु विशाल नहीं बरन सिराही। बन सागर सब नदी तलावा, हिमगिर सब कहूँ नेवत पठावा। जगत में जितने छोटे बड़े पर्वत थे जिनका वर्णन करके पार नहीं मिलता, तथा जितने वन समुद्र नदियां और तालाब थे, हिमाचल ने सबको न्योता भेजा। राम काम रूप सुंदर तन धारी, सहित समाज सहित वर नारी। गए सकल तुहि नाचल गेहा, गावहि मंगल सहित सनेहा। वे सब अपने इच्छानुसार रूप धारण करने वाले सुंदर शरीर धारण कर सुंदरी स्त्रियों वे सब अपने इच्छानुसार रूप धारण करने वाले सुंदर शरीर धारण कर सुंदरी स्त्रियों और समाजों के साथ हिमाचल के घर गए। सभी स्नेह सहित मंगल गीत गाते हैं। राम प्रथम ही गिरे बहुग्रह संवराए, जथा जोगु तह तह जब छाए। पुर शोभा अवलोक सुहाई, लागई लघु विरंच निपुनाई। हिमाचल ने पहले ही से बहुत से घर सजवा रखे थे। यथा योग्य उन उन स्थानों में सब लोग उतर गए। नगर की सुंदर शोभा देखकर ब्रह्मा की रचना चातुरी भी तुच्छ लगती थी। लघु लाग विधि की निपुणता अवलोकी पुर शोभा सही। बन बाग कूप तड़ाग सरिता सुभग सब सक को कही। मंगल विपुल तोरन पताका केतु ग्रह ग्रह सोहही। बनिता पुरुष सुंदर चतुर छवि देखि मुनि मन मोहही। नगर की शोभा देखकर ब्रह्मा की निपुणता सचमुच तुच्छ लगती है। वन बाग कुएं तालाब नदियां सभी सुंदर हैं, उनका वर्णन कौन कर सकता है। घर घर बहुत से मंगल सूचक तोरण और ध्वजा पताकाएं सुशोभित हो रही हैं। वहां के सुंदर और चतुर स्त्री पुरुषों की छवि देखकर मुनियों के भी मन मोहित हो जाते हैं। राम जगदम्बा जहां अवतरी, सोपुर बरन की जाई रामा, सोपुर बरन की जाई, रिद्ध सिद्ध संपत्ति सुख नित नूतन अधिकाई। जिस नगर में स्वयं जगदम्बा ने अवतार लिया, क्या उसका वर्णन हो सकता है? वहां रिद्ध सिद्धि संपत्ति और सुख नित नए बढ़ते जाते हैं। रम नगर निकट बरात सुन आई, पुरखर भर शोभा अधिकाई। करि बनाव सजी बाहन नाना, चले लेन सादर अगवाना। बारात को नगर के निकट आई सुनकर नगर में चहल पहल मच गई, जिससे उसकी शोभा बढ़ गई। अगवानी करने वाले लोग बनाव श्रृंगार करके तथा नाना प्रकार की सवारियों को सजाकर आदर सहित बारात को लेने चले। रमही हर से सुर सैन निहारे, जय शिव शंकर जय भोला। हर देख अति भय सुखारी, जय शिव शंकर जय भोला। शिव समाज जब देखन लागे, जय शिव शंकर जय भोला। बिडर चले बाहन सब भागे, जय शिव शंकर जय भोला। देवताओं के समाज को देखकर सब मन में प्रसन्न हुए और विष्णु भगवान को देखकर तो बहुत ही सुखी हुए, किंतु जब शिवजी के दल को देखने लगे तब तो उनके सब वाहन सवारियों के हाथी, घोड़े, रथ के बैल आदि डर कर भाग चले। रम धरि धीरज तह रहे सयाने, जय शिव शंकर जय भोला। बालक सब ले जीव पराने, जय शिव शंकर जय भोला। गए भवन पूछहु पितु माता, जय शिव शंकर जय भोला। कहीं बचन भय कंपित गाता, जय शिव शंकर जय भोला। कुछ बड़ी उम्र के समझदार लोग धीरज धरकर वहां डटे रहे। लड़के तो सब अपने प्राण लेकर भागे। घर पहुंचने पर जब माता पिता पूछते हैं तब वे भय से कांपते हुए शरीर से ऐसा वचन कहते हैं कि कहिए काह कह जाइन बाता, जय शिव शंकर जय भोला। जम कर धार की धौ बरियाता, जय शिव शंकर जय भोला। बर बोराह बसह असवारा, जय शिव शंकर जय भोला। ब्याल कपाल विभूषण छारा, जय शिव शंकर जय भोला। क्या कहें, कोई बात कही नहीं जाती। यह बारात है या यमराज की सेना? दूल्हा पागल है और बैल पर सवार है। सांप कपाल और राखी उसके गहने हैं।
तन छार ब्याल कपाल भूषण नगन जटिल भयंकरा, संग भूत प्रेत पिशाच जोगिन बिकट मुख रजनी चरा। जो जियत रही बरात देखत पुण्य बढ़ते ही कर सही, देखी सो उमा विबाहु घर घर बात अस लरकन कही। दूल्हे के शरीर पर राख लगी है, सांप और कपाल के गहने हैं, वह नंगा जटाधारी और भयंकर है। उसके साथ भयानक मुख वाले भूत प्रेत पिशाच योगिनियां और राक्षस हैं। जो बारात को देखकर जीता बचेगा सचमुच उसके बड़े ही पुण्य हैं और वही पार्वती का विवाह देखेगा। लड़कों ने घर घर यही बात कही। राम समुझ महेश समाज सब, जननी जनक मुस्काही रामा, जननी जनक मुस्काही। बाल बुझाए विविध विधि, निडर हो डरु नाही। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। महेश्वर शिव जी का समझकर सब लड़कों के माता-पिता मुस्कुराते हैं। उन्होंने बहुत तरह से लड़कों को समझाया कि निडर हो जाओ, डर की कोई बात नहीं है। बोलो शंकर भगवान की जय। आज हमने पढ़ा और श्रवण किया शिव जी की विचित्र बारात और विवाह की तैयारी। जय श्री राम।